नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Tap drill size formula के बारे में कि कैसे एक बोल्ट के साइज से हम उसके टैप और ड्रिल का साइज निकालते हैं। तो जैसे ये हमारे पास तीन बोल्ट है मीट्रिक साइज के, ये है आठ एम एम का, ये है दस एम एम का और ये है बारह एम एम का। तो अगर हमको ये बोल्ट कहीं पे लगाने हो और इन बोल्ट के लिए हमको थ्रेड बनाना हो तो सबसे पहले हमको वहां पे ड्रिल करना होगा और उसके बाद में वहां पे हम टैप घुमाएंगे। तो इनके साइज से कैसे हम टैप और ड्रिल साइज को फाइंड आउट करते हैं वो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। आज की वीडियो का लाइक का टारगेट है 200 लाइक। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। दोस्तों Tap drill size निकालने के लिए हमको दो चीजों का पता होना चाहिए। सबसे पहले है साइज ऑफ बोल्ट, यानी हमको उसके साइज का पता होना चाहिए। जैसे कि ये आठ एम एम का बोल्ट है, ये है दस एम एम का और ये है बारह एम एम का। और दूसरे नंबर पे हमको पता होना चाहिए उसकी पिच। जो मीट्रिक साइज के बोल्ट होते हैं वो दो पिच में आते हैं, एक तो आते हैं कोर्स पिच में और एक आते हैं फाइन पिच में। कोर्स पिच का मतलब है कि उसकी जो ये थ्रेड होगी वो थोड़ी मोटी होगी और फाइन पिच का मतलब है कि उसकी ये जो थ्रेड होगी वो थोड़ी बारीक होगी। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो फार्मूला है वो है मेजर डायमीटर माइनस कर देंगे हम उसमें से पिच को, तो हमारे पास आ जाएगा ड्रिल साइज। तो मेजर डायमीटर होता है बोल्ट का, एक थ्रेड के एंड से दूसरे थ्रेड के एंड तक का जो डायमीटर होता है यानी जो साइज होता है वो उसका मेजर डायमीटर होता है, यानी बोल्ट का साइज। जैसे यहां पे लिखा हुआ है एम ट्वेल्व, ये एम ट्वेल्व का यानी बारह एम एम का बोल्ट है। तो हम क्या करेंगे, इसके मेजर डायमीटर में से इसकी पिच को माइनस कर देंगे। तो पिच हमको पता होनी चाहिए कि वो फाइन पिच का है या फिर कोर्स पिच का है। तो जिस पिच में भी हमको थ्रेड बनाना है तो वो पिच को हम उसके मेजर डायमीटर में से माइनस कर देंगे। तो अभी हम इसको निकाल के देखते हैं। तो सबसे पहले हम एग्जांपल लेके चलते हैं एम एट के बोल्ट की। दोस्तों ये एक एम एट का बोल्ट है और ये है फाइन थ्रेड में यानी बारीक थ्रेड में। तो इसकी जो पिच है वो है वन एम एम। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसके मेजर डायमीटर यानी इसका मेजर डायमीटर है आठ एम एम, तो हम आठ में से माइनस कर देंगे इसकी पिच को यानी वन को, तो हमारे पास आ जाएगा इसके ड्रिल का साइज। तो इसका ड्रिल का साइज आ जाएगा सात एम एम। यानी अगर हमको इस बोल्ट के लिए थ्रेड साइज बनाना है कहीं पे तो हमको वहां पे सात एम एम का पहले ड्रिल करना होगा। दोस्तों सेवन एम एम का ड्रिल होल बनाने के बाद हम उसमें थ्रेड बनाने के लिए टैप घुमाते हैं। तो ये एम एट का बोल्ट है तो उसमें एम एट का ही टैप घूमेगा। बस हमको ये ध्यान में रखना है कि अगर हमारा बोल्ट बारीक चूड़ी का है तो उसमें फाइन टैप घूमेगा। ये जो टैप होते हैं ये भी दोनों साइज में आते हैं, फाइन थ्रेड के लिए भी और कोर्स थ्रेड के लिए भी। तो हमारा जो बोल्ट है वो हम बारीक चूड़ी का है यानी एक पिच का है, तो हम उसमें फाइन टैप ही घुमाएंगे। ठीक है, तो उस फाइन टैप घुमाने के बाद हम इस बोल्ट को उसमें फिट कर सकते हैं। तो अभी एम टेन के बोल्ट के लिए हम कोर्स पिच में निकाल के देखते हैं उसका ड्रिल साइज। जैसे ये दस एम एम का बोल्ट है तो हमने क्या करना है, इसका मेजर डायमीटर कितना है दस एम mm। तो इसमें से हम इसकी पिच माइनस करेंगे, हम कोर्स पिच लेते हैं यहाँ पे 1.50, तो हमारे पास आ जाएगा 8.50 mm। यानी 10 mm के बोल्ट के लिए अगर हमको ड्रिल साइज मारना हो तो हम उसमें 8.50 का ड्रिल लगाएंगे। तो उसके बाद हमको इसमें टैप घुमाना है, तो टैप घूमेगा इसमें M10 का और वो उसका जो साइज होगा वो कोर्स पिच का होगा, यानी कोर्स थ्रेड का जो टैप साइज होगा वो घूमेगा। और उसके बाद हम इसमें इस M10 के बोल्ट को वहां पे लगा सकते हैं। तो अभी हम 10 mm का निकाल के देखते हैं फाइन पिच में। हमको क्या करना है, इसका साइज लिखना है 10 mm और इसमें से इसकी फाइन पिच को माइनस कर देना है 1.25 को, तो हमारे पास आएगा 8.75, यानी 8.75 के जो भी नियर अबाउट ड्रिल साइज होगा वो उसमें हम लगाएंगे। तो यहां पे जो ड्रिल साइज आता है वो आता है 8.80 mm का, ठीक है। तो M10 का बोल्ट है, अगर हम इसके लिए ड्रिल साइज घुमाएंगे तो उसमें 8.80 का ड्रिल लगेगा और उसमें जो फिर उसके बाद टैप घूमेगा वो M10 का हम फाइन थ्रेड का टैप घुमाएंगे। इसके बाद हम M12 का निकालते हैं फाइन पिच में, तो यहां पे लिखेंगे 12 mm, माइनस करेंगे इसमें से 1.50 को फाइन पिच को, तो हमारे पास आएगा 10.50 mm, यानी उसमें ड्रिल लगेगा 10.50 का और टैप घूमेगा उसमें M12 का फाइन थ्रेड वाला। ऐसे ही हम M14 के बोल्ट के साइज का निकाल के देखते हैं। इसको हम निकालते हैं कोर्स पिच में, तो कोर्स पिच कितनी है इसकी 2 mm, 2 को इसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा 12 mm, यानी 12 mm का ड्रिल लगेगा और उसमें जो टैप घूमेगा वो M14 का घूमेगा कोर्स पिच वाला, ठीक है। ऐसे ही फिर M16 का निकालेंगे तो 16 में से हमने माइनस करना है, अगर हम फाइन पिच का निकाल के देखते हैं तो 1.50 को, तो हमारे पास आ जाएगा इसका साइज 14.50 mm, ठीक है दोस्तों। तो अगर हम M18 का निकालेंगे, यहां पे हमको 18 लिखना है और फाइन पिच है इसकी 2 mm, 2 को माइनस करेंगे तो 16 का ड्रिल साइज निकलेगा लगेगा उसमें और टैप घूमेगा 18 mm का फाइन फाइन थ्रेड वाला। और 20 के लिए अगर हम निकालेंगे, जो सी भी पिच में, अगर हम कोर्स पिच में निकालते हैं तो 2.50 को उसमें से माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सेवन, 17.50 mm का उसमें ड्रिल साइज लगेगा और टैप घूमेगा उसमें M20 का 2 पॉइंट कोर्स पिच वाला, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे हम उस बोल्ट के साइज से उसके टैप और ड्रिल साइज को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.